नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। अच्छी और बुरी बातें इस जीवन का हिस्सा हैं। कभी लाभ होगा, कभी हानि होगी। ग्रह कभी शुभ बैठेंगे, कभी अशुभ बैठेंगे। तो इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं तो ऐसे ग्रहों का मिलना जो आपस में मित्र भी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इन दो मित्रों का मिलना कुछ मामलों में हानि कराता है। और एक ऐसा तीसरा ग्रह जो पापी ग्रह है, उसकी दृष्टि होना, कहते हैं ना पेट्रोल में आग लगाने का काम करती है। ऐसी दृष्टि, ऐसी अशुभ दृष्टि पड़ना इन दोनों ग्रहों पर, ऐसे तीसरे पापी ग्रह की जो पेट्रोल में आग लगाने का काम करेगी। तो सावधान रहने की आवश्यकता सभी राशि वालों को है। सावधान रहने का वक्त आ गया है। कोमल, सुंदर, धनदायक ग्रहों के जो ग्रहों में सबसे ज्यादा सौंदर्य देने वाला ग्रह है, खूबसूरती का ग्रह है, वह है शुक्र। और शुक्र के साथ में महापापी ग्रह राहु युति करने वाले हैं, यानी दोनों ग्रह मेष राशि में आने वाले हैं। अब मेष राशि मंगल की राशि है और ये भी पापी ग्रह है मंगल, तो दो पापी ग्रह एक साथ हो गए जिनकी आपस में बिल्कुल भी बनती नहीं है। तीसरा पापी ग्रह शनि, जो अपनी तीसरी दृष्टि इन पर डालेगा, और मंगल और शनि की भी आपस में बनती नहीं है, तो कहीं ना कहीं गड़बड़ होने वाली है। तो मेष राशि में राहु पहले से हैं, शुक्र चले जाएंगे और इन दोनों के ऊपर, शुक्र और राहु के ऊपर शनि की तीसरी दृष्टि होगी और शनि की तीसरी दृष्टि घातक होती है, खतरनाक होती है। तो चिंता करने वाली बात तो है। शनि की तीसरी दृष्टि बुरी दृष्टि में काउंट होती है और राहु को पापी ग्रह माना जाता है, तो खतरा ही खतरा है। सावधानी नहीं रखी तो बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। सबसे बड़ा जो आपको कंट्रोल करना है वो क्या है? क्रोध पर कंट्रोल करना है। गुस्से पर आपको काबू हर हाल में करना होगा, नहीं तो बहुत गड़बड़ हो सकती है। जिनका भी मंगल खराब है या किसी भी तरीके से कुंडली में ऐसी स्थिति बनती है कि आपको क्रोध आता है, तो उनके लिए यह समय बहुत ही हानिकारक हो सकता है। इस क्रोध में कहीं ना कहीं वो अपना नुकसान कर बैठेंगे। वैसे तो शुक्र और राहु की आपस में मित्रता है, मेष राशि में होने की वजह से यहाँ पर क्रोध योग का निर्माण होगा। क्रोध योग यानी एंग्री योग, गुस्से वाला योग।
और मंगल की राशि में होने से ये और बलवान हो जाएगा, जैसे पेट्रोल में आग लगा दी आपने। राहु पापी ग्रह हैं, शुक्र भोग विलास के ग्रह हैं, और भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि क्रोध मनुष्य का सबसे बड़ा दुश्मन है। तो इस समय में उतावलापन, जल्दबाजीपन और क्रोध आपको ले डूबेगा अगर आपने इस पे कंट्रोल नहीं किया तो। क्रोधी व्यक्ति को सही और गलत की पहचान नहीं होती है, वो सही गलत को समझ नहीं पाता है, काम, रिश्ते, परिवार सबको बर्बाद कर देता है अपने क्रोध में। क्रोध जब आता है तो व्यक्ति कहते हैं एकदम लाल हो जाता है, उसके चेहरे पर लालिमा छा जाती है। ये शुभ शुभ नहीं है, ये अशुभ है। और क्रोध में शनि की तीसरी दृष्टि और पड़ जाए तो स्थिति जो है भ्रम कर देने वाली। एक तो गुस्सा और गुस्से में कुछ समझ ना आए कि करना क्या है, जैसे पागल बैल। आपने कभी पागल बैल देखा होगा, उसको समझ नहीं आता है कि वो किसको मारे। वो कभी-कभी इतना नुकसान पहुंचाता है कि अपना सींग तोड़ लेता है, अपनी टांग तोड़ लेता है, अपना सर फोड़ लेता है गुस्से में, दूसरों को मारने के चक्कर में दीवार में ही सर मार बैठता है और खुद का ही नुकसान कर बैठता है। तो ये स्थिति बनने वाली है। कई बार कुछ लोगों की जन्म कुंडली में जहां ग्रहों की स्थिति खराब होगी, उनका क्रोध इतना होगा, पागलपन वाला क्रोध होगा कि वो खुद को ही नुकसान पहुंचा बैठेंगे। क्रोध और भ्रम, भ्रम राहु भ्रम फैलाते हैं, गुस्सा और मति भ्रम, जब दोनों का मिलन होता है तो भयंकर प्रलय आती है, भयंकर कहते हैं ना जिसको संभाला ना जा सके। तो आप सभी लोग मार्च के महीने में थोड़ा सा सावधान रहना है। कितना सावधान रहना है ये मैं आपको बताऊंगा। 12 मार्च से लेकर 31 मार्च तक सावधान रहने की आवश्यकता होगी। बहुत सावधान रहना। और ये वीडियो इतनी जल्दी बनाने का उद्देश्य सिर्फ इतना है ताकि अगर आप कुछ प्लानिंग कर रहे हैं तो अभी से अपना हिसाब किताब देख लें। मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का, और अपने चैनल पर स्वागत भी है। और आप सभी लोग को मैं जो जानकारी दे रहा हूं ये चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। अगर आपको डरना है तो डरिए, अगर आपको समझना है तो समझिए। आपको मैं उपाय भी बताऊंगा किस तरीके से आप इस मुसीबत से निकल भी सकते हैं। तो आइए शुभारंभ करते हैं। और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, Facebook और Instagram पर भी हमें जरूर फॉलो करें। अब बात आपकी राशि की। ये गोचर कुंडली आपके समक्ष है। ये दोनों ग्रह ग्यारहवें घर में बैठे हैं, शनि नवम भाव में बैठे हैं। तो आपकी राशि मिथुन है तो आपके लिए यह युति ग्यारहवें भाव में हो रही है। आपको थोड़ी सी सावधानी तो रखनी ही होगी, पर लाभ भी जबरदस्त होने वाला है, क्योंकि ग्यारहवें घर में कोई भी ग्रह बैठा हो, अस्त हो, बुरा हो, ऐसा हो, वैसा हो, नीच का हो, अच्छे परिणाम देता है।
ये माया का भाव है, धन का भाव है। यह भाव दिखाता है प्रॉफिट, लाभ, मुनाफा। ग्यारहवां भाव हमारी महत्वाकांक्षाएं हैं, हमारे अंदर इच्छा और कमाएं और कमाएं। ग्यारहवां भाव दोस्ती है, टीम वर्क है, नेटवर्किंग है। यहाँ पर शुक्र का होना, राहु का होना दोनों ही अच्छा है, लेकिन इन दोनों का होना, मेष राशि में होना और शनि की दृष्टि पड़ना थोड़ी सी दिक्कत पैदा करेगा, रंग में भंग डालेगा। तो आपको क्या करना है कि आप एक तो ना बेफालतू में गुस्सा ना करें, दिमाग को शांत रखें, पति पत्नी आपस में बेफालतू की बहसबाजी ना करें। देखिए बिल्कुल मुद्दे मुद्दे की बात बता रहा हूँ, शादी हो गई है तो पति पत्नी एक दूसरे से बहसबाजी ना करें। किसी से प्यार मोहब्बत करते हैं तो फिर ऊंच नीच ना देखें, मतलब तुमने ऐसा किया, तुमने वैसा किया, छोटी छोटी गलतियों में मीन मेक ना निकालें, कमियां ना निकालें एक दूसरे की, चाहे शादीशुदा जीवन हो, चाहे वैवाहिक जीवन हो या दोस्ती यारी हो। जब आप एक दूसरे की कमियां निकालने लगेंगे, कहते हैं जब बुराई ढूंढने निकलो तो आदमी चांद में भी बुराई निकाल देता है, तो बुराई ढूंढने की कोशिश मत करिएगा, अच्छाई ढूंढने की कोशिश करिए, लाभ ही लाभ होगा। जब आप बुराई ढूंढेंगे तो फिर आप जानबूझ के सामने वाले को नीचा दिखाना चाहेंगे, फिर गुस्सा आएगा, चिड़चिड़ापन आएगा, दो बातें आप बोलेंगे, दो बातें सामने वाला बोलेगा और आपका काम खराब हो जाएगा। राहु का काम ही है बने बनाए काम को बिगाड़ देना। शनि की दृष्टि पड़ी तो यानी बुद्धि भ्रमित हुई, समझ गए, जाना था राइट, पहुंच गए लेफ्ट। तो यही काम होता है, ये क्रोध योग है, मतलब क्रोध बढ़ेगा और गुस्सा जो है वो सभी मुसीबतों का कारण है। तो अगर आपने इस सब चीज़ों पे ध्यान रखा तो ठीक है। तीसरी बात या दूसरी बात सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि पैसा बहुत आएगा, लेकिन पैसे को बचाना भी तो है। कमाना इस हाथ से कमाया, इस हाथ से लुटाया, या आपने दोनों हाथ से कमाया और आपके घर वालों ने लुटाया, बेफजूल में पैसा खर्च हो रहा है, आपके पीछे अय्याशी हो रही है और आप ऑफिस में, फैक्ट्री में लगे पड़े हैं। तो पैसा बचाने पर भी ध्यान देना है। आप अपने घर वालों पर भी थोड़ा नियंत्रण रखिए। एक बार आपने खुली छूट दे दी, फिर चार दिन बाद आपने लगाम लगाई तो फिर लड़ाई झगड़ा हो जाएगा। तो पहले दिन से ही लगाम लगाना शुरू कर दीजिए, पैसे का हिसाब किताब बढ़िया रखिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि खर्चा मत करिए, मैं ये कह रहा हूँ कि हिसाब किताब ठीक रखिए। कई बार अधिक पैसा दिमाग को पागल कर देता है, तो यहाँ पर कई बार आप इतने अमीर हो जाएंगे कि आपका दिमाग पागल हो जाएगा, क्योंकि पैसा ही एक ऐसी चीज़ है जो आदमी की बुद्धि को खराब और अच्छा करता है।
समझ गए? तो ज़्यादा पैसा आ जाने पर भी अपने शौक बुरे मत पालिएगा। अब पता चला खूब पैसा आ गया तो शराब पी रहे हैं, लड़कियों के पीछे भाग रहे हैं, मुजरा देख रहे हैं या इधर उधर की उल्टी सीधी चीज़ें कर रहे हैं, तो ये सब मांस खा रहे हैं, मछली खा रहे हैं और समझ रहे हैं ना, उल्टी सीधी जगहों पे जा रहे हैं, तो फिर क्या होगा? सब पैसा भी बर्बाद और ग्रह भी बर्बाद। राहु तो चाहता ही है कि आप अच्छा कमाएं और बुरी जगह पे दे आए, तो इस चीज का भी बहुत ध्यान रखना होगा। घर के बड़ों से वाद विवाद हो सकता है, तू तू मैं मैं हो सकती है, आप कुछ कहें वो कुछ कहें, इस वजह से घर में कलह कलेश हो सकता है, गुस्सा आ सकता है, गुस्से में कुछ उल्टा सीधा बोल देंगे जिससे तनाव हो जाएगा। लॉटरी, जुए, सट्टेबाजी में भी बुद्धि भ्रमित रहेगी। कभी कहेंगे ये वाली लॉटरी ले लूं, ये वाला शेयर ले लूं, वो वाला ले लूं कि ये वाला ले लूं, भैया तुम, तुम बता दो, तुमसे पूछ के ले लूं, या तुक्का लगाएंगे, ए बी सी डी करेंगे, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ, जहाँ पे सौ आया भैया ले लिया। तो तुक्कों में हवा हवाई हो जाएगी, एक आध बार सही तुक्का लग गया तो ठीक है, नहीं तो नुकसान हो जाएगा। बहुत ज़्यादा सोच समझ कर ही ये जुआ, सट्टेबाजी, शेयर मार्केट में दांव लगाइएगा, वरना गड़बड़ होने की संभावना है। और समझदारी से लगाया, दिमाग को बिल्कुल शांत करके लगाया, सोच समझ कर लगाया तो प्रॉफिट भी हो सकता है। फिजूल खर्चों से परेशान आप हो सकते हैं, खर्चे इस समय में बढ़ेंगे। शनि की तीसरी दृष्टि आपकी बुद्धि को भ्रमित करेगी, राहु पर पड़ेगी, मन में नकारात्मक विचार आएंगे, पति पत्नी के बीच में तनाव बढ़ेगा, उल्टी सीधी बातों पर गुस्सा होगा, तुनक मिजाज होंगे, तूने ऐसा कैसे कह दिया, मैंने ऐसा कैसे कह दिया, मैं पुरुष हूँ, मैं मैं हूँ, पत्नी कहेगी मैं मैं हूँ, तो ये मैं मैं के चक्कर में दोनों लोग तलवार लेकर सामने खड़े हो जाएंगे। नंबर दो के काम बिल्कुल मत करिएगा, फंसे चले जाएंगे। संतान के सुख में कमी हो सकती है, गर्भवती महिलाएं ध्यान रखें, बच्चों से भी तुनक मिजाज हो सकती है। अब पता चला बच्चे को प्यार से समझाना है, आपने दे थप्पड़ मार के समझा दिया तो पता चला बच्चे ही नाराज हो गए आपसे, समझ गए। अब पता चला कि आप पैसा कमाने के चक्कर में इतने लग गए कि बच्चों पे ध्यान नहीं दे रहे, तो बच्चे भी कहेंगे ऐसा क्या है कि हमारे लिए टाइम नहीं है। और पता चला खूब पैसा कमा रहे हैं और बच्चे अय्याशी में जुट गए, गलत आदतें पड़ गई, तो भी आपके ऊपर दिक्कत। तो भैया बहुत नियंत्रण रखना है। यहाँ पे एक हाथ में है लड्डू और एक हाथ में है समस्या। तो नेटवर्किंग वाले जो भी लोग हैं वो अपनी वाणी को बहुत सोच समझ कर बोलें। अब बहुत देखिए दुनिया ही नेटवर्किंग है, हम लोग एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, तो तोल मोल कर बोलिए, चाहे कहीं पर भी बोलिए, कोई ऐसा शब्द मत बोल दीजिए जिससे आपको अपमानित होना पड़े। गुस्सा और दिमाग का फिरना आपकी जुबान से कुछ ऐसा निकलवा देगा जिससे आपको परेशानी हो जाएगी, बने बने काम बिगड़ जाएंगे।
मतलब चाहे घर हो, चाहे ऑफिस हो, चाहे कर्मचारियों के साथ हो, चाहे जूनियर हो, चाहे सीनियर हो, चाहे पत्नी हो या प्रेमिका हो या पति हो या बॉयफ्रेंड हो या दोस्त हो या यार हो या बॉस हो या कोई भी हो, बहुत तोल मोल कर बोलिएगा, चाहे नेता हो चाहे अभिनेता हो, मतलब कंट्रोवर्सी हो सकती है। आप बोले राम और सामने वाला सुन ले रावण, तो भाई ऐसा हो सकता है। फिर आप बोलेंगे कि भैया हमने तो राम बोला था, तुमने रावण सुना था, तुम्हारी गलती, लेकिन अब कौन समझाए किसको, हो गई फाइट। एक समय पर एक ही काम करिएगा, मन में चंचलता मत लाइएगा, बहुत ज़्यादा उड़ने की कोशिश मत करिएगा। पैर ज़मीन पर रख के चलिए, भौतिक सुख बढ़ेंगे, आदतें बिगड़ेंगी, ये भी ले लूँ वो भी ले लूँ ये भी ले लूँ, वहाँ भी चले जाओ, घर की रोटी नहीं खाएंगे रेस्टोरेंट में खाएंगे, ये कपड़ा ले लो वो कपड़ा ले लो, गाड़ी छोटी नहीं बड़ी ले लो। अरे आज तो ले लेंगे, कल जब पेट्रोल भराना पड़ेगा, कल जब उसके लिए और कुछ करना पड़ेगा, तब क्या करेंगे? अरे ये ज़िंदगी का कोई आखिरी महीना तो है नहीं, जब अगले महीने ठन ठन गोपाल हो जाएंगे तब क्या करेंगे? तो परेशानी कई बार तुरंत नहीं आती है, कई बार परेशानी पहले मजा देती है और बाद में सजा देती है। तो नई दोस्ती, नया प्यार हो सकता है। रिश्तों को, नए रिश्तों में जाने से पहले, चाहे शादी का रिश्ता हो, कुंवारे हैं उतावलेपन में, हाँ भैया बड़े दिनों से कोई रिश्ता नहीं मिल रहा था, तीस साल की उम्र हो गई है, जल्दी से शादी तय कर लो। तो उतावलेपन में किसी से रिश्ता मत तय करिएगा, सोच समझ कर करिएगा और उतावलेपन में कोई यारी दोस्ती मत करिएगा। मीठी वाणी से दिल जीत सकते हैं तो आप जीत लेंगे। रिश्तों में गलतफहमियां मत आने दें। हर हाल में क्रोध और जुबान पर काबू रखें। अनैतिक संबंधों से दूर रहें। समझदारी से काम करेंगे तो शेयर मार्केट जुए में कुछ लाभ कमा सकते हैं। लॉटरी में अंधाधुंध गोली चलाएंगे तो फिर भैया दुश्मन नहीं मरेगा, गोली बंदूक की खत्म हो जाएगी और दुश्मन आएगा फिर पकड़ के ले जाएगा आपको। तो बहुत सावधानी रखिएगा। ये वक्त जितना अच्छा है उतना बुरा है। इन तारीखों में हो सकती है अनहोनी और इन्हीं तारीखों में हो सकती है होनी। तो अनहोनी ना हो और होनी हो जाए, होनी मतलब बढ़िया चीज हो जाए, तो उसके लिए बताई गई चीजों पर ध्यान दीजिए। देश विदेश से संपर्क जुड़ेगा। अब पता चला आप इंटरव्यू देने गए नौकरी के लिए, गुस्सा आ गया, उल्टा सीधा जवाब दे दिया, सामने वाले ने पूछा कुछ, जवाब कुछ दे रहे हैं, क्योंकि बुद्धि कंट्रोल में ही नहीं है। राहु और शनि का जब दृष्टि संबंध होगा तो बुद्धि भ्रमित हो जाएगी। वो बोलेगा आम, आपको सुनाई पड़ेगा केला, समझ रहे हैं? तो यही परिणाम होते हैं जो आपके बनने बनाए काम को बिगाड़ सकते हैं। अब पता चला आपको वीज़ा लगना है विदेश जाने के लिए, आपकी ज़बान लड़खड़ा गई, आपका कॉन्फिडेंस ही नहीं रहा, बुद्धि दिमाग काम नहीं किया, तो जो बॉडी लैंग्वेज होती है आप सही जवाब ही नहीं दे पाए। किसी इंटरव्यू में आपने सवाल तो सही, सवाल का उत्तर तो सही दे दिया, लेकिन आपकी बॉडी लैंग्वेज थर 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 कांप रहे थे, सामने वाला सब कुछ देख लेता है। तो यही काम है, इन सब चीज़ों से बचिएगा तो देश विदेश, पढ़ाई लिखाई, नौकरी वोकरी, पैसे वैसा सब कुछ बढ़िया है। तो देखिए हमारा काम है आपको समझाना और बताना, करना आपका काम है। अब उपाय भी जान लीजिए। मंदिर में दही का दान कर सकते हैं, केसर का टीका लगा सकते हैं, हनुमान चालीसा पढ़ सकते हैं, संकट मोचन हनुमान उपासना कर सकते हैं, संकट मोचन हनुमान जी की उपासना करें, सुंदरकांड वगैरह पढ़ें। और सबसे महत्वपूर्ण उपाय है कि अपनी माता जी के चरण स्पर्श करें, महिलाओं का सम्मान करें। और सबसे इंपॉर्टेंट, इससे भी इंपॉर्टेंट है कि माँ सरस्वती का पूजन करें, क्योंकि ज्ञान और बुद्धि की देवी है माँ सरस्वती। जब वो बुद्धि दे देंगी तो राहु आपको कुछ बिगाड़ ही नहीं पाएंगे। जब बुद्धि सही होगी तो जुबान सही होगी, जब जुबान सही होगी तो काम सही होंगे। इस दुनिया में आदमी की लड़ाई कैसे होती है, सबसे पहले कहाँ से शुरुआत होती है आप हमको बताइए। सबसे पहले क्या होता है? तू तड़ाक। पहले जुबान चलती है, फिर हाथ चलता है। तो जुबान ही अगर मीठी रहेगी तो फिर हाथ चलेंगे, मुक्का नहीं बनेगा, नमस्कार होगा। और जहां पर नमस्कार है वहां पर चमत्कार है, और जहां पर मुक्केबाजी है वहां पर फिर बहुत दिक्कत है। समझ गए आप? नहीं समझे तो वीडियो दोबारा सुन लेना भैया। ये उपाय बता दिए। अगर अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे बढ़िया नहीं हुए, अगर जन्म कुंडली में सितारे बढ़िया नहीं हुए तो भी आपको दिक्कत होगी। तो जन्म कुंडली की जांच करवा लो, सितारों को सही कर लो, और सिर्फ आज के लिए नहीं, आने वाले भविष्य को भी सुरक्षित बनाओ। अब आप कहोगे कि मुझे क्या जरूरत है कुंडली सही कराने की, मैं तो खुद ही कर लूंगा। तो भैया अगर आप खुद ही कर सकते हो तो खुद ही कर लेना, लेकिन कर लेना। नमस्कार।